हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मैथ्स में चैप्टर 11 मनी कंटिन्यू करेंगे। तो ये चैप्टर हमने लास्ट क्लास में शुरू किया था एंड एक्सरसाइज की थी इसकी 11.1, तो तो हमारी रिवीजन एक्सरसाइज थी। आज हम पढ़ेंगे यूनिटरी मेथड। यूनिटरी मेथड क्या होता है? So when we know the value of one quantity we multi it multiply it to find the value of many. हमें पता है जब हमें हमारे पास वैल्यू दी होती है एक क्वांटिटी की, यानी कोई भी एक क्वांटिटी की वैल्यू हमें दी है और हमें काफ़ी सारी क्वांटिटी की वैल्यू निकालनी होती है, तो हम क्या करते हैं, उसको मल्टीप्लाई करते हैं। अब यहाँ एग्जांपल है, cost of one chocolate is rupees ten. यहाँ पे रुपीज़ आप लिखेंगे rupees ten. Then cost of five chocolates is ten into five. तो एक चॉकलेट की हमें कॉस्ट दी थी टेन रुपीज़। अब हमें फाइव चॉकलेट की कॉस्ट निकालनी है, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, ten into five is fifty rupees. तो फाइव चॉकलेट की कॉस्ट हो गई fifty rupees. So when we know the value of many we divide it to find the value of one quantity. और जब हमें काफ़ी सारी क्वांटिटी की वैल्यू दी होती है तो हम एक वैल्यू की, एक क्वांटिटी की वैल्यू निकालने के लिए उसको क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। इसका एग्जांपल जैसे cost of six bananas is nineteen point five zero rupees divide by six. तो टोटल सिक्स बनाना की क्वान्टिटी, जो सिक्स बनाना की कॉस्ट थी वो थी इतनी, और सिक्स से डिवाइड करेंगे उसको तो कितने की, वन बनाना की कॉस्ट आ जाएगी। सो नाइनटीन पॉइंट फाइव ज़ीरो को सिक्स से डिवाइड किया तो हमारी एक बनाना की कॉस्ट कितनी आई, थ्री रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसा। लिखा but sometime we know the value of the some units. Now if we have to find the value of the different units we follow the steps given below. अब हमें वैल्यू दी होती है, कहीं कुछ यूनिट्स की हमें वैल्यू दी होती है and we have to find the value of the different unit. हमें अलग अलग यूनिट्स की वैल्यू फाइंड करनी होती है। तो ये स्टेप्स हम फॉलो करते हैं। फर्स्ट है find the value of one unit from the value of many units by division. पहले तो हम वन यूनिट की वैल्यू फाइंड करेंगे, कैसे, डिवाइड करके by division from the value of many units. Next, use the value of one unit to find the value of required units by multiplication. फिर हम उसी वन यूनिट की वैल्यू से जो भी हमें पूछी होगी रिक्वायर्ड यूनिट्स की कितनी रिक्वायर्ड यूनिट है उसकी वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं बाय मल्टीप्लिकेशन। तो हमें क्या करना है, पहले तो वन यूनिट की कॉस्ट निकालनी है, वन यूनिट की वैल्यू कितनी है, उसके बाद उस वैल्यू से हमें जितनी रिक्वायर्ड यूनिट है उसकी वैल्यू निकालनी है मल्टीप्लिकेशन से। तो क्या हो जाए, पहले डिवाइड करेंगे फिर multiply. Thus this method of finding the value of one unit and then finding the value of required units is called the unitary method. तो इस मेथड को क्या बोलते हैं हम, यूनिटरी मेथड।
अब इसके एग्जाम्पल दे रखा है, first if ten notebooks cost rupees forty two rupees fifty paisa, find the cost of seven such notebooks. अब यहाँ पे टेन नोटबुक्स की कॉस्ट जो दे रखी है हमें टोटल क्या है, फोर्टी टू रुपीज़ फिफ्टी पैसा, और हमें कितने की पूछी है, हमें सेवन नोटबुक्स की कॉस्ट पूछी है। तो सबसे पहले हमें वन नोटबुक की कॉस्ट निकालनी है, वो क्या होगा, हम इसको डिवाइड किससे करेंगे, टेन से। टेन से डिवाइड किया तो क्या है हमारे पास फोर पॉइंट टू फाइव। तो डेसिमल लेफ्ट प्लेस हम शिफ्ट करेंगे एक, डिवाइड किया टेन से तो आ जाएगा फोर पॉइंट टू फाइव। अब इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, सेवन से, क्योंकि हमें सेवन नोटबुक्स की कॉस्ट निकालनी है। तो पहले हमने क्या किया, डिवाइड किया वन नोटबुक कॉस्ट निकालने के लिए, और उसके बाद हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से, क्योंकि हमें सेवन नोटबुक की कॉस्ट निकालनी है। तो यहाँ पे आगे दिया हुआ है cost of seven notebook cost क्या हो जाएगी, four point two five into seven, तो मल्टीप्लाई किया सेवन से तो हमारी कॉस्ट क्या आ गई सेवन नोटबुक्स की, twenty nine rupee seventy five paisa. ठीक है, तो ये आपको क्लियर है। अब इसकी एक्सरसाइज आपने करनी है 11.2। तो इसके क्वेश्चंस देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, if nine K G wheat cost rupee two hundred sixty six and eighty five paisa, what is the cost of five K G wheat. So इसमें क्या है, नाइन के जी वीट की कॉस्ट दे रखी है हमें, टोटल इतनी है, हमें निकालनी है फाइव के जी वीट की। तो पहले सेम हम वही करेंगे, इसको वन के जी वीट की कॉस्ट निकालेंगे। तो नाइन के जी की इतनी है तो वन के जी की कितनी होएगी, two sixty six point eight five divide by nine, तो हमारी वन के जी की कॉस्ट आ जाएगी। फिर जब हमारे पास वन के जी की कॉस्ट आ गई वन के जी वीट की, तो हम फाइव की भी निकाल लेंगे। फाइव के जी की कितनी हो जाएगी, जो हमारी वन के जी की कॉस्ट आएगी उसको मल्टीप्लाई करेंगे हम फाइव से, तो हमारी फाइव के जी की कॉस्ट आ जाएगी। ठीक है, हमें जब इजी है, हमें फर्स्ट क्या निकालना है, वन यूनिट की कॉस्ट निकालनी है। वन, वन यूनिट की वैल्यू जो भी आएगी उससे हमें जितनी भी पूछी होगी हम वो इजीली निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, four shirt cost rupees two sixty four, find the cost of fifteen shirts such shirts. तो ये भी वैसे ही करेंगे, फोर शर्ट्स की कॉस्ट दे रखी है तो वन शर्ट की कितनी होगी, इसको डिवाइड करेंगे फोर से, देन वन, वन शर्ट की जो कॉस्ट है वो आ जाएगी, तो फिफ्टीन शर्ट्स की हमें पता लग जाएगी, वन शर्ट की जो कॉस्ट आएगी मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन। ठीक है, नेक्स्ट है twelve heat convectors cost rupees eight four five six point seven five. तो ये ट्वेल्व हीट कन्वेक्टर्स है जिसकी कॉस्ट कितनी है, eight thousand four hundred fifty six rupee seventy five paisa. What is the cost of seven such heat convectors.
तो ये भी उसी तरीके से सेम वन हीट कन हीट कन्वेक्टर की कॉस्ट निकालेंगे, then seven, seven की। ठीक है, next Rahul earns rupees forty five hundred rupees and eighty paisa in eight days. How much does he earn in six days? Eight days की अर्निंग्स दे रखी है राहुल की, इतनी है टोटल। एट डेज में कितना अर्न करता है, इतना। सो वन डे में पहले निकालेंगे, वन डे में कितना अर्न करेगा, इसको डिवाइड करेंगे एट से, तो वन डे की अर्निंग आ जाएगी हमारे पास। तो सिक्स डेज की अर्निंग कितनी हो जाएगी, जो वन डे की आएगी उसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से। ठीक है, नेक्स्ट है nine pencils cost rupees twenty rupee twenty five paisa, how much does the twelve pencil cost. ये भी ईजी है, सिंपल नाइन की दे रखी है, ट्वेल्व की निकालनी है आपने। Then the school fee for quarter year is rupees thirteen hundred, how much is the annual fees. अब ये स्कूल की फीस है for a quarter year. Quarter year means, quarter means क्या होता है, हमने पढ़ा फ्रैक्शन में one fourth, quarter is one fourth. तो वन फोर्थ ईयर यानी ईयर का वन फोर्थ, जो एक साल में वन फोर्थ कितना हो जाएगा, ईयर में होते हैं ट्वेल्व मंथ्स, तो ट्वेल्व मंथ्स को डिवाइड करेंगे फोर से, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी थ्री मंथ्स का एक क्वार्टर होता है। ट्वेल्व मंथ्स होते हैं टोटल, ट्वेल्व, ट्वेल्व को हमने फोर से डिवाइड किया तो ट्वेल्व थ्री ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो एक क्वार्टर में हो गए थ्री मंथ्स। तो ये हमें क्या दे रखी है, थ्री मंथ्स की फीस दे रखी है स्कूल की। For a quarter year is thirteen hundred, तो थ्री मंथ्स की फीस है thirteen hundred. How much is the annual fees. Annual fees क्या हो जाएगी, तो एक ईयर में कितने क्वार्टर हो गए, फोर क्वार्टर्स हो गए थ्री थ्री मंथ्स के, three into four is twelve. तो इसको हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से, तो three into four is twelve, तो ये थ्री मंथ्स का क्वार्टर होता है, तो thirteen hundred into four is, जो हमारी मल्टीप्लाई फोर से करेंगे वो हमारी एनुअल फीस आ जाएगी। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको जब भी क्वार्टर ईयर या क्वार्टर दिया हो, यानी वन फोर्थ। नेक्स्ट है Priya reads one twenty six pages of a novel in a week, how many pages will she read in fifteen days. So एक नॉवल के पे जो प्रिया है वो एक वीक में वन ट्वेंटी सिक्स पेजेस रीड करती है, यानी सेवन डेज, वीक में सेवन डेज होते हैं, तो वन ट्वेंटी सिक्स पेजेस रीड करती है वो सेवन डेज में। सो फिफ्टीन डेज में कितनी करेगी, one twenty six divide by seven, पहले हम क्या करेंगे तो हमारा क्या आएगा, वन डे का जो रीड करती है वन पेज वो हमें आ जाएगा, पता लग जाएगा कि वन डे में वो कितने पेजेस रीड करती है। Then one day में जब हमें पता लग जाएगा तो हम फिफ्टीन डेज के भी निकाल सकते हैं, तो उससे मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन से।
सो एक क्वेश्चन ये हम नोटबुक में भी करेंगे, आपको ये करके दिखाते हैं कैसे करना है आपने। क्वेश्चन नंबर सेवन, सो प्रिया लिखेंगे पहले, Priya reads pages in seven days. कितने रीड करती है वो? सेवन डेज यानी वीक में one twenty six. So Priya reads pages in one day. One day में कितना रीड करेगी? One twenty six divide by seven. तो इसको वहाँ पे रफ में आप डिवाइड करेंगे, one twenty six divide by seven, seven one ज़ा सेवन, ट्वेल्व माइनस सेवन is five, यहाँ पे कैरी किया सिक्स, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। तो हमारे पास कितना आया? एटीन। <clears throat> तो one twenty six divide by seven is equal to eighteen, eighteen pages. So one day में कितने पेजेस हो गए? एटीन पेजेस रीड करती है। ना पूछेंगे how many pages will she read in fifteen days. So pages she will read in fifteen days. Fifteen days में कितना होगा? एक दिन में एटीन पेजेस है, एटीन मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन। सो कितना आएगा यहाँ? <clears throat> यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, eighteen into fifteen, five eight ज़ा फोर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस फोर नाइन, then one eight ज़ा एट, वन वन ज़ा वन, यहाँ आ गया eighteen, zero, eight plus nine seventeen, then यहाँ one plus one two, two seventy pages. हमारा आंसर आ गया she will read, यहाँ लिखेंगे नीचे she will read two seventy pages in fifteen days. ठीक है, आपने सारे ऐसे ही करने हैं। पहले वन, वन की निकालनी है हर एक क्वेश्चन में, वन यूनिट की वैल्यू क्या है, देन जो पूछी गई है उसकी। नेक्स्ट है train covers one fifty kilometre in two hours, in how many hours will it cover one thousand four hundred twenty five kilometres. अब इसमें पूछा है वन फिफ्टी किलोमीटर्स ट्रेन कवर कितने देर में करती है? टू आवर्स में। सो, इतने किलोमीटर्स वो कब कितनी देर में कवर करेगी? सबसे पहले हम निकालेंगे वन आवर में ट्रेन कितना कवर करती है। तो इसको हम one fifty kilometre divide by two, तो हमारे वन आवर की आ जाएगी। ये टू आवर्स में दिया हुआ है तो one fifty divide by two is, इसको हमारा आ जाएगा सेवेंटी फाइव किलोमीटर्स। तो वन आवर में हो गई सेवेंटी फाइव किलोमीटर्स।
सो इतने किलोमीटर्स कितनी देर में कवर करेगी? हम क्या करेंगे, जो 75 किलोमीटर्स आया था वो था हमारा वन आवर में, तो इसको डिवाइड किससे करेंगे, 75 से। 75 से डिवाइड करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो हमारे क्या हो जाएंगे, वो आवर्स हो जाएंगे, that it will cover in 1425 kilometres. ठीक है, नेक्स्ट है Sachin scored 78 run in 6 overs. Sachin ने 70 रन, रन्स बनाए कितने, 6 ओवर्स में। In how many runs did he score in 4 overs? आप क्या करेंगे, पहले 1 ओवर में निकालेंगे 78 डिवाइड बाय 6, तो 1 ओवर्स के आपको रन पता लग जाएंगे कि 1 ओवर में कितने बनाए। Then वो मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, तो 4 आवर्स में स्कोर जो बनेगा वो हमें पता लग जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है five x cost rupees fifteen, how much x does twenty two x cost. ये भी सिंपल पहले ही जैसे दिया हुआ है, फाइव एक्स की कॉस्ट दे रखी है हमें, कितनी ट्वेंटी टू एक्स की निकालनी है। तो पहले वन एक्स की कॉस्ट निकालेंगे, then one उससे मल्टीप्लाई करेंगे 22 से। तो ये आपके सारे 10 क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज के, ये अपनी नोटबुक में अच्छे से करने हैं। तो आपको बस ध्यान रखना है पहले किसकी वन क्वांटिटी की वैल्यू निकालनी है, then जो पूछी गई है उसकी निकालनी है। ठीक है, ये तो एक्सरसाइज 11.2 ये आपने नोटबुक में करनी है। Okay, thank you.